हाई दोस्तों कैसे हैं 21 सप्टेमबर 2019 से और सनीवार का दिन है जैसा कि मैं आपको अपडेट लेते आता हूं अपडेट बताता हूं निफ्टी बैंक निफ्टी पर मुझे लगता है कि वापस टाइम है यहां पर आपको वापस प्रिवेश वीडियो पर देखे होंगे तो मैंने आपको अपडेट दिया था कि मार्केट में कहीं न कहीं खरीदारी की दिख रहा है दो मुझे यह नहीं मालूम था कि इस तारह मंजे नहीं यह टेक्स पर जो बे तो कहीं न कहीं मुझे लग रहा था कि यह खरीदारी होगी दूसरा कहीं न कहीं आप लास सेलिंग देखेंगे तो अगस्त में तोड़ा कम हो रही थी वह भी एक हिंट दे रहा था जो कि मैंने आपको ब्रिपली बताया भी था अपने प्रिवेश वीडियो में और उसी बताना चारा हूं कि कहीं न का एक फाई की खरीदारी वापस आ रही है अब उनको जड़त नहीं है ऐसा बताना उनका कि अब हमको जड़त नहीं उनकी वह बात दी है ऑल्टीमेटल यह पोजिटिव है तो डी आए एफफाई दोनों वाई कर रहे हैं मंड़े का मार्केट अ रहेगा यह आपको भी मालूम है सबों को मालूम है कि मंडे भी कंटीनियू अपसाइट ट्रेंड में रहेगा कहीं ना कहीं मार्केट यहारा पांसो पेक सुस्सी लेते हुए दिखेगा फिर ग्यारा साथ सो पचास और एक बार जाना तो भी तहें फिर कुछ दिन रहते रहे और अभी इस मेहने की जो एक्सपाइरी होने वाली है 11600 के राउंड में बहुत ज़्यादा कॉल में पोजिशन बनते वह आपको दिखेगी और 11300 पर पर सौट की पोजिशन बन नहीं है किसी भी रीजन से वह 11000 के नीचे नहीं जाने वाला है इस 11000 के नीचे आपको नहीं जाना है और 11600 के राउंड आपको इस मेहने की एक्सपाइरी आपको देखने को मिल सकती है तो आपको बुलीज पैटन बुलीज व्यू में रह सकते हैं यह मेरा जो भी वीडियो बता रहा हूं यह ओपिनियन है सिर्फ व्यू है मेरा मेरा कोई को भी बाइं और सिलिंग रेकोमेडिशन नहीं है अब अगर प्रिब्यास को भी बाइं कि रहते तो अच्छा अर्निंग में अभी रहती है वह बात नहीं जो भी किया वह बात किसी को नहीं मालूम तो लेकिन अभी इंडेक्स से ज्यादा अच्छा मुझे लग रहा है कही कहीं आपको इंडेक्स से अच्छा आपको बाइंग मिलन देखने को मिलेगी वह मिलेगी आपको सेर्स में क्योंकि रेट्स जो हैं वह बहुत ज्यादा गिर चुके और उस रेट का फाइदा आपको उठाना चाहिए ऑटो सेक्टर में भी यह कही ना कही मूव है लास्ट व और भी मुझे जो अच्छा लगता है वो कहीं ना कहीं हीरो मोटर पॉफ बजाज फाइननस मदसर्स सुमी एफसल अप आप आप आई-शेसी बैंक इस सब कह सकते हैं कि मुझे कहीं ना कहीं थोड़ा अच्छा लगता है टाटा स्टिल वेधानता यह सब थोड़ा मुझा अ आती है तो यह अच्छा गेन के रूप में आपको आ सकते हैं और जैसा वेधानता के ओनर खुद अलीन अगरवाल जी आए थे और उन्होंने बोला कि वह इस टेक्स बेनिफट से उनको कितना फाइता होगा तो कहीं ने कहीं वेधानता को एक कमिन डेज में अच्छा उठते है बढ़ेगा और चुकि उसका भी कोई कमपेटिटर नहीं है तो सैद आपको अच्छा देखने को टाइटर में भी मिल सकता है पेपर इंडस्टी में जहां पर वाच कर सकते हैं देख सकते हैं तो यह सब पर आप पोजिशन बुलिशनस का बना सकते हैं बट कभी भी पोज लॉंग टर्ण के लिए इसको सोच सकते हैं ऐसे स्किट पर ध्यान दे सकते हैं पोटफोलियो में रख सकते हैं और लॉंग टर्ण के लिए इसको सोच सकते हैं यहां आपको जाने को कुछ भी नहीं मिलेगा खोने को कुछ नहीं मिलेगा अधानी पावर टाटा पावर अच्छा आपको दिखा भी देऊ चुकि टाइटन दिपावली में एक काम भी करता है प्रॉफिट भी वड़ता है तो सकता है कि ऐसे जोनली सेक्टर में आपको अच्छा गेन भी देखने को मिल सकता है मेरा कोई भी बाइंग और शेरिंग रेकोमेंडेशन किसी भी स्क्रिट पर नहीं है आप जो भी करें अपने फाइनेसर डवाइजर से बात करने के बाद ही करें चलिए तो निफ्टी क्या किया बताने की तो जुरूद नहीं क्योंकि आप सभी ने देखा क्या किया ओपनी 11 जब यह एक पर अप लिया इस रेंज के पास आया तो यह मेंटेन किया मिस अलड़ी यह आप पहुच चुगा था और इस पैटर को यहां इसके लोग को देखेंगे ति यह लोह यहीं पर आ चुगा था मिस 1131 में यह आ चुगा था और इसको कंटिनटी के रुप में यह मैंटेन किया है मैं इसलिए यह जो लगता है कि जो हुई है अच्छी क्लोजिंग यह इतने अप के साथ अगर हुई है और कहीं पर विक्नेस नहीं दिख रही है इस कारण से मंडे को यह कंटिन्यू कर सकता है और मुझे लगता है कि यह अपर साइड में 11.450 पास्तों क्यास पर थोड़ा सा रिशिस्ट कर सकता है वहाँ से क्रोस करता है तो आपको 11.750 अगर अप्टूबर की को को पूट को जानते हैं देखना चाहते हैं तो 11.274 की क्लोजिंग इंगना चार्षो की कॉल को वाज कर सकते हैं देख सकते हैं है यारा चार सो काल को वाच कर सकते हैं अगर मैं देखो तो नेपटी के अप्टूबर 11400 का कॉल जो आएगा अभी 26 सेक्टमबर है और मैं जो बात बता रहा हूं वह आपको बता रहा हूं कि 31 अक्टूबर का कॉल 31 अक्टूबर का चार्शों का कॉल जो मिल रहा अभी और यह मिल रहा है लगबग आपको लास्ट एड़ पाइसे 178 पचातर का लॉट होता है आप इसको देखें यह 178 का है ओपन इंट्रेस्ट 27 पसंट से गेन हुआ अभी भी इसमें बाइक कॉंटेटी ज्यादा है और ओपन जहां पर यह ओपन 21 पर हुआ था तो का इंट्रेड का यह स्टाप लॉस से आप पेपर कर सकते हैं वाइं करने की मेरी को किन भी सलाय नहीं मार्केट वे अब पर ठीड में स्टाप लॉस सपहें 114 से के कॉल को 31ज़ की एक सपाईरी को हंडेड के स्टापले शट क्रक्त और फटीमीनिंटी की डिटेल सब्सक्राइब कोई भी आप देखिए दस पसंट से नीचे नहीं है वहीं जी इनफोसिस टीस यहां पे आपको कहीं अभी एक पोजिशन बनी है इनफेक्ट एक अच्छा स्क्रिप्ट है आप इसको 150 के टार्गेट के लिए हो सकता है लॉंग टर्म इलिए इसको रख सकते हैं एफाई डियाई की बात करूं तो एफाई ने कैस में खुद 35 करोड की 20 सप्टेमर को देखेंगे तो खरिदारी की और 3000 करोड की डियाई ने खरिदारी कि अमापको इसलिए बता रहा हूं कि उसके पहले जब मैं आपको बताया था कि वह यहां से देखिए 12 सप्टेमर से द फिर 11 सप्टेमर को जब बनाया थे तो आपको 266 करोड की करी ने खरिदारी आ रही थी मुझे यहां से दिख रहा है थे कि वह पोजिशन पर जा रहे हैं और यह एक सो वाजी हो सकती है और यहां पर पोजिटिव आई है 35 करोड की बाइं अभी तक देखेंगे तो 8191 करोड की टोटल सेल हुई है यहां कि दिख सकते हैं और अगर कोमडिटी में बात करें तो ब्रेंट कूट थोड़ा अपसाइड दिख रहा है कि 65 लेकिन मुझे लगता है कि यह आपको 60 की और जाते हुए जाये तो कोई बात नहीं लेकिन ब्रेंट मॉइल में मुझे लगता है जब मार्केट यह अपसाइड लेगा तो साइद यह नीचे की और आपको जाता वद्दिख सकता है वोल्ट पे दिपावली को लेकर के यहां पर आप दखेंगे 11120 के असपास अच्छा सपोर्ट है तो 11120 के स्टॉप लोस से आप चाहें तो निफ्टी में पहला टार्गेट मुझे लगता है यहां से यहां से जब अपसाइड खुल रहा है खुला ही है तो कहीं नहीं कि 1150 की और जाएगा और यहां से फिर 11750 की आप निफ्टी में बाइंग पोजिशन में बने राज सकते हैं मेरा कोई भी बाइंग सेलिंग रेकॉमेडेशन नहीं आपको पहले भी बताया है और अगर हम एक बार इसके 26 यह तो 31 सप्टूबर को बताया आपको अगर आप करेंट अभी 26 सेप्टेंबर को जो एक्सपार में देखेंगे पोजिशन बाइंग की और 11600 तक हो रहा है और बारा लाक एकाउन हजार का इनवाइंडिंग की पोजिशन भी बनी है और 11800 पर पर आपको दीख रहा है लेकिन जो अच्छी चीज़ है देखने को वह आप यहां पर है कि 11000 पर 48,54,000 का का कॉल राइटिंग ह हो रहा है 25 लगका 11100 पर 11200 पर 21,87,000 का और 11300 पर 15 लगका उसमें 13 लगका आपको फ्राइडे के दिन ही पोजिशन बनाया तो आप समझ सकते हैं अगर 48,20,60,80,85 और 1095 एक क्रोड़ों के आसपास का जो ट्रेड है वह 11300 तक पर है और सोट की पोजिशन है अगर यह किसीने का आरां से उपर गया और यह उपर गया थी शॉट कपरिंग आई तो 11600 आपको आरां से लेते हुए जाके दिख सकता है तो 11600 की ओर मार्केट जा सकता है दिख सकता है कहीं को प्रॉब्लम नहीं आएगी ऐसा लगता है कि पोजिशन मना सकते हैं और एक्सपाइरी को अगर दे या बहुत रिस्की ट्रेडर है नहीं चाहते हैं ज्यादा रिस्क लेने तो 114 का ले तो 50 का स्टॉप लोस जरूर लगा ले क्योंकि वह अगर 500 तक ही जाना 450 तक ही जाना तो उन्चास की वैलू भी एक्सपायरी में चली जाएगी तो ज्यादा यहां मिलेगा ने प्रॉफिट जरूर होगा इसलिए ग्यारा दोसो या दोसो पचास एड़्दा मनी एक सो चोगदा को लेने में ज्यादा फाइदा है इस तो यह अगर आप राइस लिए रखे रहते हैं तो क्या गेन करते हैं आपको खुद मालूब है लेकिन ऐसा होता रहता है मार्केट में असा कभी कभी आते रहता है कोई बात नी पोजीशन बनाए तो भी कोई प्रव्लम नहीं नहीं बनाए तो भी कोई बात नी जो मॉस्ट अक्टिव रहे वह HDFC, मारूती, ICAC बेंग, रिलाइंस और HDFC बेंग यह मॉस्ट अक्टिव सेर के रुग में पोजीशन बनाए और गेनर लुजर तो आपको आइसर हिरो और पिंडसलेंड बजाज और मारूती के रुग में रहे हैं मॉस्ट अक्टिव में देखे लिए वह पोजीशन बना सकते हैं लॉंग टर्ण के लिए 320 के टार्गेट के लिए लॉंग टर्म मत्ता 82 से 28 साल आपको रखना पड़ेगा ऐसा नहीं कि आप तुरंद बोले यहां से निकल जाए लॉंग टर्म एट्लिस टूइस आज की डिट की तो आप निफ्टी पे एक पोजिट नस दिखने को मिल सकता है वीडियो दिखने के लिए बहुत बहुत धन्वा मेरा कोई भी बाइंग और सेलिंग रेकॉमेंडेशन मार्केट के नहीं है